Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही ज़बरदस्त डिस्कशन लेकर आए जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के मशहूर यूट्यूबर और पत्रकार Muzaffar Chaudhary जी को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे डॉक्टर Pardeep Pawar, जो कि है तो भारतीय मूल के पर वो जर्मनी में रहते हैं और बहुत ही रिनाउंड साइंटिस्ट और ज़बरदस्त एनालिस्ट हैं। और उनके साथ होंगी पाकिस्तानी मूल की Lubna Zaidi, जो है पाकिस्तान से पर वो यूके में रहती हैं। और मेरी आपसे गारंटी है कि ये डिस्कशन आपको बहुत पसंद आएगा और इसमें आपको बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
इस वक्त हमारे साथ यूके और यूरोप से दो बहुत ही ज़बरदस्त पर्सनैलिटीज़ मौजूद हैं, डॉक्टर Pardeep Pawar जी और कैंडिड विद Lubna की Lubna जी। तो दोनों ही किसी तारुफ के मोहताज नहीं, ख़ास तौर पर आप हमारे इस चैनल पर दोनों को ही बारहा देख चुके हैं। तो मैं आप दोनों का इस चैनल के ऊपर वेलकम करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ। थैंक यू फॉर कमिंग, बहुत शुक्रिया आप दोनों का।
Thank you for inviting Major Saab and thank you for having Lubna on the screen. Yeah.
जी Lubna जी, आप म्यूट हैं।
यस, मैं म्यूट हूँ। <laughs> थैंक यू, मैं थैंक यू बोल रही थी।
<laughs> मॉडरेटर का काम होता है ना जल्दी जल्दी पता करना फिर कौन
<laughs>
वै, वैसे वैसे आप म्यूट होती ही नहीं है, आपको कोशिश की जा रही म्यूट करने की, लेकिन आप म्यूट होने वाली नहीं है।
म्यूट है। नहीं नहीं नहीं, हम इनको म्यूट होने देंगे नहीं, आप चिंता ना कीजिए।
एग्ज़ैक्टली। <laughs>
<laughs> आपके आगे भी खड़े हैं, आपके पीछे भी खड़े हैं।
<laughs>
बिल्कुल। और Lubna जी के पहले भी मैं अपने पिछले इंटरव्यू में भी कह चुका हूँ कि बहुत ज़बरदस्त काम कर रही हैं, इनके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वहाँ पर कुछ दोस्त कह रहे थे कि सिर्फ इंग्लिश में इंटरव्यूज़ हैं, वहाँ पर इंग्लिश के अलावा हिंदी में भी इनके जो है कुछ इंटरव्यूज़ हैं, तो आप ज़रूर विज़िट कीजिए और इनको सपोर्ट करें। और चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, तो इनकी इनकी सपोर्ट लाजमी करनी है आपने। तो डॉक्टर साहब आपसे शुरुआत करते हैं कि पहले तो ये कि ताज़ियत आपकी वालदा का इंतकाल हुआ और आप इंडिया गए हुए थे और वहाँ पर कुछ आपने चीज़ें भी देखी हैं, वो पहले आपसे डिस्कस करेंगे और हम आपसे जानेंगे कि अभी जो यूरोप में और यूके के अंदर जो चीज़ें चल रही हैं इस्लाम को लेकर और पाकिस्तानियों को लेकर, और पाकिस्तानी लोग यहाँ पर ये कहते हैं कि जी ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तअस्सुब है, डिस्क्रिमिनेशन है पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़। तो आपने कुछ जो देखा या आप क्या समझते हैं कि जो इल्ज़ाम पाकिस्तानियों की तरफ से लगाया जाता है उसमें कितनी हकीकत है?
Thank you major साहब and thank you Lubna ji for joining. मेरा जो जो सफ़र था वो एक महीने का था इंडिया। उसमें कुछ मेरे रिचुअल्स थे क्योंकि मेरी मदर एक सिख हिंदू फैमिली से बिलोंग करती थी तो उन्होंने अपनी टेस्टामेंट लिखी थी। उस दौरे में फिर मुझे थोड़ा सा इंडिया का एक दौरा भी करना पड़ा। दिल्ली से हरिद्वार, हरिद्वार से पोए, पोए से होशियारपुर और वहाँ से चंडीगढ़ और वापस मेरा उसके बाद मैं इंदौर गया, उज्जैन गया और हिस्टोरिकल प्लेसेस भी मैंने विजिट की। तो उनकी जो जो उन्होंने टेस्टामेंट में लिखा तो वो पूरा किया। अब आपने जो सवाल किया है कि मेरा वहाँ पर एक्सपीरियंस का क्या रहा, मैं एक चीज़ को बिल्कुल डॉक्यूमेंटेड कह सकता हूँ कि ये जो पाकिस्तान में इतना बड़ा प्रोपेगेंडा चलता है कि इंडिया में मुस्लिम्स जो हैं उनको बैड ट्रीट किया जाता है, उनके साथ ये होता है, उनके साथ वो होता है, ये मैं कितने सालों से अपने हर टूर में देख रहा हूँ। आप वहाँ धंधा कुछ उल्टा है, जो वहाँ के इंडियन मुस्लिम हैं वो तो सर पे चढ़ के नाचते हैं और उन कोई जो मुसलमानों के अंदर जो जात पात है, जो मेरा ड्राइवर था वो एक तेली जात से था, तो वो उसने मुझे बोला कि जो डिस्क्रिमिनेशन हमसे होती है ना वो हिंदू में भी नहीं है। हम तेली, मोची, नाई जो है उनको मुस्लिम खुद बहुत बैडली ट्रीट करते हैं, उनको किसी में बुलाया नहीं जाता। अगर उसको अगर पाकिस्तान में देखा जाए कि ये लोग बैडली ट्रीटेड हैं तो मैं उसको हाँ करने में तैयार हूँ। लेकिन जो एक मेन स्ट्रीम जो लोग हैं वहाँ पर बड़ी प्रॉस्पेरिटी है। अब मैं आपको बताता हूँ कि जब मैं उज्जैन गया था वहाँ पर सबसे बड़ा मंदिर है, शिव शिव जी का मंदिर। तो आप उसके मंदिर के आसपास आपको सिर्फ मुस्लिम मिलेंगे जो हार बेच रहे हैं, प्रसाद बेच रहे हैं, जूते आपके रख रहे हैं और उन्हें मेरी तरह ये गले में ये माला डाली हुई है, लगता नहीं पता अब नाम वही लिखा हुआ करीम और अब्दुल, ये सब चीजें है ना। तो वो वो उनका एक स्टेटस है। जब मैं स्कूल में था तो पढ़ाई में वो टेंथ क्लास के बाद निकल जाते थे, लड़कियां आठवीं क्लास में बाहर निकल जाती थी और वो पंद्रह पंद्रह साल की उम्र में उनकी शादियां हो जाती थी। अब थोड़ा ट्रेंड चेंज हुआ है, अब वो थोड़े से एजुकेशनल टूर में भी आ गए हैं, बिजनेस भी उनका अच्छा चलता है, अच्छे खाते पीते हैं। मेरी फैमिली के दोस्त भी हैं, हमारा दर्जी जो है वो खुद एक मुस्लिम है, हमारा सुनियारा जो है वो खुद एक मुस्लिम है, हमारा ड्राइवर मुस्लिम है। तो मेरा जो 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 कोऑर्डिनेशन और रिलेशन या मेरा जो उनके साथ इंटरेक्शन है वो एक वन टू वन है। तो मैं इस चीज़ को हमेशा डिनाई करता हूँ। हाँ, जो हिंदुस्तान में जो मुस्लिम है, मैंने आपको छोटा सा वीडियो भेजा था जो मेरे साथ करतूत हुई है। मैं दिल्ली एयरपोर्ट पे था आने से पहले और वहाँ पर हज की एक बहुत बड़ी जमात जा रही थी, सबने वाइट कपड़े पहने हुए हैं, तो मैंने अपना कैमरा लिया और मैंने फ़ोटो बनानी स्टार्ट कर दी। जब मैं वो फ़ोटो बना रहा था तो मैं उसमें हल्का बता भी रहा था कि बच्चों के लिए बनाता हूँ कि ये हज वाले लोग हैं, इनकी सब्सिडी इंडिया से होती है और ये इनका टर्मिनल बनाया अलग से ये वो। तो 3-4 ने देखा मुझे, उनको अच्छा नहीं लगा कि मैं क्या कर रहा हूँ। और जैसे मैं ड्यूटी फ्री शॉप के ऊपर मैंने थोड़ा-सा सामान लेने की कोशिश की, मेरी लड़की ने बोला पापा वहाँ से अगरबत्ती लेके आना, और एक मेरा दोस्त है उसको इंडिया की रम बहुत अच्छी लगती है। वो कहता है यार, मैंने कहा यार ये कहाँ से इतनी बोतल उठा के घूमूंगा, लोग बोलेंगे शराबी घूम रहा है, कि डॉक्टर कहता है शराबी है ना। तो मैंने भी ले ली। अब वो जो 4-5 मेरे पीछे खड़े थे, वो कभी लेफ्ट से मेरे अंदर हाथ डाल रहे हैं, कभी मेरे ऊपर से कुछ कर रहे हैं, कोई धक्का मार रहा है मुझे। तो 5-4 मिनट के बाद मैंने उनको बोला यार मुझे डील तो करने दो, उसने कस्टमर जो मैं खड़ा हूँ तो आप लाइन लगा लो। तो उसमें से एक आदमी बाहर निकल के आता है, कहता तुम लाइन में लगाना सी, लगना सीखो, वो भी हमारे पीछे। अब मैं तो लगा था थप, को थप्पड़ मारने, तो वो जो लोग आसपास खड़े थे उन्होंने मुझे पकड़ लिया। तो पुलिस वाले एकदम से आ जाते हैं, वो सीआईएसएफ वाले हैं, तो उन्होंने आके मुझे बोला नहीं नहीं आप, उन्होंने मुझे डील किया और मुझे ले गए, कहते हम आपको गेट तक छोड़ के आते हैं। मैं कहा नहीं भैया मैं तो डिसेबल्ड नहीं हूँ, मैं चल के चला जाऊंगा। कहते नहीं नहीं आपको बताएंगे हमने आपको रोका क्यों। अब आप ये ध्यान से बात सुनिए जो मैं कह रहा हूँ, ये मेरे साथ एक्सपीरियंस है, किसी और के साथ नहीं है। वो मुझे पुलिस का इंस्पेक्टर, वो जो 3 स्टार लगाया हुआ होता है, वो सीआईएसएफ का एक कमांडर होता है, वो कहता है कि हमने आपको इसलिए रोका, अगर आप इसको थप्पड़ मार देते तो इसके 4 दोस्त हैं, उन्होंने ये फोटो वीडियो पूरे इंडिया में फैलाना था कि एक, एक हिंदू ने मुसलमान को एयरपोर्ट पे पीट दिया, और इन्होंने 5-10 जो चैनल है उन्होंने इस पे काम स्टार्ट कर देना था, और हो सकता है कि एयरपोर्ट की सड़क बंद कर देते। दूसरा कहता है जो मुझे अफसोस इस बात का है, आपने कुछ नहीं किया, आपने खून का घूंट पी लिया, अब ये अपने मदरसों में आपकी फोटो फिल्म दिखाएंगे कि हमने कैसे एक मेजोरिटी वाले हिंदू को चुप करवा दिया। तो ये है जी हिंदुस्तान की हालत। आप जहां भी चले जाओ आपको वो इतना विक्टिम कार्ड खेलते हैं और आपको बेवकूफ़ बनाते हैं, अच्छी तरह घसीटते हैं और हर न्यूज़ चैनल के ऊपर आपकी आपकी बेइज्जती कर देंगे, आप कुछ नहीं कर सकते। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस जो है ये कितने सालों से हो रहा है। इस टाइम तो मैं थोड़ा सा मुझे असॉल्ट भी किया गया ना, तो उसका मुझे दर्द भी है, और सबने मुझे बोला कोई बात नहीं यार, थप्पड़ लगाते उसको, वो 400-500 ने आगे शायद मुझे मार ही देना था, है ना। तो वो तो खड़े थे, इंतजार ही कर रहे थे इशारे का कि आओ तो इसकी इसकी वहाँ तो सन तन सर से जुदा का नारा चलता है ना इंडिया में। तो ये ये वहां पर नॉर्मल है। आप सड़कों के ऊपर किसी मुस्लिम के साथ टक्कर भी खा जाओ तो वो आपके ऊपर केस करने को तैयार हो जाता है। तो आप क्या कर सकते हो? एक 88% जो हिंदूज हैं वो वहां पर अपीसमेंट करते हैं इन मुसलमानों के साथ। वो बारह ग्यारह बारह परसेंट ने वहां गन डाला हुआ है।
तो ये मेरा एक्सपीरियंस था जिससे मैंने, और दूसरा मैंने वहाँ क्वेश्चन भी किए कि जितने भी बड़े-बड़े हिंदुओं के मंदिर हैं उसके आसपास पाँच पाँच छः छः स्क्वायर किलोमीटर में कोई मुस्लिम बस्ती नहीं है। आप अयोध्या चले जाइए, आप काशी विश्वनाथ चले जाइए, उज्जैन चले जाइए, वहां पर मुसलमानों ने दरगाह कैसे बना ली? मैं ये सवाल कितने सालों से पूछ रहा हूँ, आज तक मुझे जवाब नहीं मिला। पता नहीं वो कहाँ से वो उन ना वहां को रिहाइश थी उनकी, और फिर ये अ- अकबर को, जलालुद्दीन को अ, अ, उसकी प्रेजेस करते हैं। तो मैंने कहा भैया अगर वो इतने अच्छे आदमी थे, अगर वो इतने मल्टीपोलर थिंकिंग उनकी थी और लिबरल थी, तो उन्होंने क्यों नहीं अपने राज में, उनका तो राज चलता था, उस राज में बोलते कि चलो ये मस्जिद को तोड़ो यार, यहाँ तो हिंदुओं का मंदिर था। It never happened. इसका किसी भी लिटरेच लिटरेरी आदमी के पास जवाब नहीं है। चलिए आगे फिर आप क्वेश्चन का जवाब दूंगा। अभी लु- <laughs> लुबना जी भी देख रही हैं कि मैं किधर थोड़ा क्रिटिकल हो रहा हूँ।
जी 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 लुबना जी, आपने डॉक्टर साहब की सारी बातें सुनी कि को कौन सा उनके साथ वहाँ पर वाकया पेश आया एयरपोर्ट के ऊपर। तो आपको, मैंने आपका चैनल भी विजिट करता रहता हूँ, आपके कमेंट्स भी देखता रहता हूँ, तो आपको भी इस तरह की सूरत हाल का सामना रह, रहता है कि कमेंट्स इस तरह के होते हैं कि जो आपको प्रेशराइज किया जाता है और ये भी होता है। तो आप ओवरऑल जो जो पाकिस्तानी हैं या मुस्लिम्स हैं यूके के अंदर, वो उसके ऊपर ही हम देखते हैं, तो वो ये ये सारी चीज़ें क्यों करते हैं? आया कि जैसे कि डॉक्टर साहब ने बोला कि ये मदरसे के पढ़े होते हैं, ज़्यादा एजुकेशन नहीं होती इनकी, इनका माइंडसेट ऐसा होता है। क्या वजह क्या है कि ये अपनी मर्जी का काम चाहते हैं, हर जगह पे ये चाहते हैं कि इनकी धौंस चले?
अम, मैं ये समझती हूँ उनके दिमाग में क्या चल रहा है वो ज़्यादा बेहतर जाने, क्योंकि कोई नॉर्मल इंसान को समझ में आ नहीं सकता कि एक्चुअली इस टाइप की अजीब-अजीब हरकतें इंसान ये लोग क्यों कर रहे हैं। मुझे तो बिल्कुल समझ में नहीं आता। जहाँ तक मैं मैंने देखा है अनफॉर्चुनेटली इनके दिमाग में काफ़ी ये है कि हम हैं जो मुसलमान हैं, हम सही चल रहे हैं, बाकी के सब गलत हैं। उनके ये चीज़ दिमाग में बचपन से बिठाई गई है, भले वो घर वालों ने बिठाई हो, भले वो मदरसे से सीखी हो या खुद उन्होंने ऊट-पटांग चीज़ें खुद से सीखी हों, मगर ये जनरल थीम है कि जब आप अपने आप को ज़्यादा बेहतर समझेंगे किसी और से, किसी भी वजह से, तो आप वो अपनी बिहेवियर में आप डिस्प्ले करेंगे। तो मुसलमानों में भी ये है, पाकिस्तानियों में स्पेशली ये है क्योंकि थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, काफ़ी ख़राब हालात हैं पाकिस्तान के, तो वहाँ पर और ये चीज़ है कि ये लोग एक तो ज़िम्मेदारी किसी चीज़ की लेना नहीं चाहते हैं। अ, खुद लोगों को डिस्क्रिमिनेट करते हैं या बुरी हरकतें करते हैं, और फिर जब कोई रिएक्ट करता है तो उसका रिएक्शन क्या कैप्चर करते हैं और उससे पहले जो चीज़ें हुई वो इग्नोर करते हैं। तो I think ये लोग जानबूझ के करते हैं, मगर क्योंकि सभी ऐसे हैं ज़्यादातर, तो कोई इनको अ, बताने वाला नहीं है कि क्या कि गलत हैं। इसको बोलते हैं जैसे अपने एको चैम्बर्स में ये लोग अपने ही जैसे मिलते-जुलते जो सोच वाले लोगों से ये लोग उठते बैठते हैं, तो दूसरी जो सोच है उस उस इंसान से अम, जिस इंसान की सोच अलग हो उससे मिलते नहीं हैं, उसकी बात सुनते नहीं हैं।
हम्म हम्म।
और जब अ, उनका अपना ही बंदा हो मुसलमान या पाकिस्तानी, तो तब वो सोचते हैं यार ये तो ये अ, इज़राइल का एजेंट है, ये तो इसका एजेंट है, इल्ज़ाम अजीब-अजीब। यानी इन लोगों को सुनना ही नहीं है, इनके अंदर क्रिटिकल रीज़निंग स्किल्स नहीं, इनके अंदर कॉमन सेंस नहीं है, इनके अंदर तमीज़ नहीं है बिल्कुल भी किसी चीज़ की।
हुँ। हुँ।
एंड मुझे लगता है कि जब इंसान किसी किसी भी काबिल नहीं होता है, किसी भी लायक नहीं होता है, वो दूसरे इन लोगों को फिंगर पॉइंट करता है या इसमें खराबी है, उसमें खराबी है। मगर जब पूरी दुनिया बोल रही है कि आप लोगों में खराबी है, तो कोई अक्लमंद के लिए इशारा भी काफ़ी होता है कि आपको सोचना चाहिए यार हो सकता है जब पूरी दुनिया बोल रही है तो कुछ ना कुछ हमारे अंदर खराबी होगी। अब जब कोई मुसलमान कुछ बोलता है, तो उसके ऊपर ब्लास्फेमी का भी इल्ज़ाम लगाया जाता है।
जी।
भल झूठा इल्ज़ाम, जानबूझ के त डराने के लिए। यानी अगर आप मुसलमान हैं तो आपको डराया जाएगा ब्लास्फेमी, अगर आप मुसलमान नहीं हैं तो आपको ये इल्ज़ाम लगाया जाएगा यार ये तो नॉन मुस्लिम है, ये तो हमारे अगेंस्ट है, यही तो हमें सिखाया गया, बताया गया है कि पूरी दुनिया हमारे खिलाफ होगी एक दिन। और ये ना अजीब I think ये जाहिलियत से कब निकलेंगे और कैसे निकल सकते हैं, मुझे नहीं पता। क्योंकि ये बहुत मुश्किल है क्योंकि क ऐसा नहीं कि थोड़े से लोग हैं, ज़्यादातर लोग ऐसे हैं, ज़्यादातर। और अ, अनफॉर्चुनेटली जो मुसलमान जो मुल्क हैं उनको लीड करना पड़ेगा इन चीज़ों में, जो चलाते हैं जग जैसे गवर्नमेंट जैसे सऊदी अरेबिया के जो प्रिंस हैं, उनका नाम मैं भूल गई, मगर ऐसे सुना है कि जी, कि वो अच्छी चेंजेज़
मोहम्मद बिन सलमान।
एमबीएस या।
कुछ ला रहे हैं, कुछ प्रोग्रेसिव पना सऊदी अरेबिया में शुरू कर तो हो सकता है वहाँ से कुछ चले, मगर फिर दूसरे मुल्क हैं जैसे अफ़गानिस्तान और ईरान, इराक ये दूसरे मुल्क, तो ये ऐसा लग रहा है पीछे जा रहे हैं और पाकिस्तान में भी इन मुल्कों में शा शामिल है। तो अन मैं च मैं ये चाहती हूँ कि अगर ये लोग मिल-जुल के नहीं रहना चाहते हैं तो वो वेस्टर्न मुल्कों में ना आएँ। क्योंकि अपने मुल्क में तो ये लोग तकलीफ़ अ अ, लोगों को अ, दे रहे हैं, मगर खुद यहाँ पर फैसला करते हैं वेस्टर्न मुल्कों में आने का, फिर यहाँ पर दूसरे लोगों को भी तकलीफ़ देते हैं, खामख़ाह में।
हुँ, बिल्कुल।
इवन अपने मुसलमानों को भी तकलीफ़ देते हैं, क्योंकि जो मेरे चैनल पे मुसलमान आते हैं और इवन पाकिस्तानी भी आते हैं, जो भले पैदा हुए हों पाकिस्तान में या यूके में पैदा हुए, वो वो लोग भी ये बोलते हैं कि हम लोग भी तंग तंग आ गए, हम खुश हैं कि तुम बात कर रही हो क्योंकि अ, ये हम इन हम चीज़ इन चीज़ों से खुद निकलना चाहते हैं, मगर ज़्यादातर जो लोग हैं वो ऐसे लग रहा है सो रहे हैं वो लोग।
हुँ।
अ, अपने नींद से उठना नहीं चाहते, उनको बस ये है कि खराबी दूसरे लोगों में। सो I don't know कि कैसे ये चीज़ सॉर्ट होगी टू बी ऑनेस्ट। जितना भी मैंने अपने कमेंट्स पढ़े, जितना भी दूसरे लोगों की मैंने वीडियोज़ देखी, जितना भी मैंने खुद एक्सपीरियंस करा है मुसलमानों के साथ और पाकिस्तानियों के साथ, ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा ढीठ हैं और अम, पता नहीं भई I think कि उनकी खुद की लॉस है एक्चुअली।
क्योंकि अगर आप अपने दिल में नफ़रत रखेंगे दूसरे लोगों के लिए, भले मज़हब की वजह से या किसी भी चीज़ की वजह से, आपका खुद का लॉस हो रहा है क्योंकि हम लोग सिर्फ़ ज़िंदगी में एक ही दफ़ा जिएँगे। इसमें या तो आप लोगों से घुल-मिल के मिलें, आप इंटीग्रेट करें, आप लोगों से सीखें या आप नफ़रत में एंड अपने खुद की छोटी-सी दुनिया में रहें। सो उनका खुद का ही लॉस है टू बी ऑनेस्ट।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह ये डिस्कशन आपको काफ़ी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। खासकर आपने जाना डॉक्टर Pardeep Pawar का एक्सपीरियंस, जैसे वो भारत आए और एक खास समुदाय के साथ जो उनका एक्सपीरियंस रहा उन्होंने वो शेयर किया। और दूसरी ओर लुबना ज़ैदी जो कि खुद एक मुस्लिम है, पाकिस्तानी मूल से आती हैं और उन्होंने एक्सपीरियंस अपना बताया कि कैसे पाकिस्तानी यूके और यूरोप में आके गंद मचाते हैं, अजीब अजीब हरकतें करते हैं और अपने देश का और अपने मजहब का नाम बदनाम करते हैं। खुद लुबना ज़ैदी जो कि एक मुसलमान है वो उनसे बचने की कोशिश करती हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।